लाइक शेर और सब्सक्राइब टीबीटी डूंट फागेट टू प्रेस अ बेल आइकॉन हलो गाईज कैसे हैं आप सब उमीद करते हैं अच्छे होंगे स्वास्त्व सेहत मन होंगे टीबीटी चैनल में आप सभी का स्वागत हैं आज हम बना रहे हैं वाइटमिन और मिनरल से लोड़ेट ओट्स ओवनाइट जार यह एक एंटी एजिंग रेसिपी है आप सभी को यह अपने ब्रेकफास्ट मेनू में एट करना चाहिए त्योंकि ओट्स वेट लॉस के लिए भी हेल्पफुल होता है इसे हमारी इसकिन बहुत ही आसान है चलिए हम इस रेसिपी को बनाना सुरू करते हैं पर मैंने वन कप ओट्स लिया है वन टीजपून योगर्ट बनाना एपल चीया सीट्स और वन कप मिल्क और जार्स हम यहाँ पर मिल्क एट करेंगे ओट्स में मैंने मिल्क थोड़ा सा गरम लिया हुआ है मिल्क हमारे बोन के लिए भी बहुत अच्छा है उसमें प्रोटीन होता है और कैलसियम होता है अब हम इसमें योगर्ट डालेंगे योगर्ट में भी कैलसियम होता है यह ओवर ओल हमारे हेल्थ के लिए बहुत अच्छा है अब इसमें चिया सीट्स एट करते हैं चिया सीट आपको किसी भी grocery store या supermarket में easily मिल जाएगा चीया सीट्स खाने के बाद आपको पता होगा कि काफी देर तक भूख नहीं लगती है और हम hydrated रहते हैं मैंने अच्छा से mix कर लिया है हम अपने jar को फिल करेंगे हमने इसे आदा फिल किया है कुछ इस तरीके से हम इसमें apple डालेंगे और साथ में बनाना और फिर से हम इसमें oats का mixture डाल देते हैं देखे मैंने इसे पूरा फिल नहीं किया है ठीक उसी तरीके से हम अपने दूसरी जार को भी फिल कर लेंगे apple बनाना में fiber होता ये health के लिए बहुत अच्छा है heart के लिए digestion के लिए भी बहुत अच्छा है ये जार बिलकुर power house है immunity का तो इससे आप अपने breakfast menu में जरूर एट कीजिए ये हमारे बोन के लिए भी बहुत अच्छा और healthy skin भी रहेगी आपकी देखे मैंने दोनों जार फिल कर लिया है अब मैं इसे ओवरनाइट सोख होने के लिए refrigerator में रख देती हो refrigerator से मैंने अपने jars को बाहर लिका लिया है ये देखिए chia seeds और oats अच्छे से सोख हो चुके हैं और ये overnight cook हो चुका है अब हम इसमें अपने toppings add करेंगे हम इने बनाना apple, pineapple, pomegranate और grapes लिया one by one हम इस jars में add कर देंगी आप कोई भी seasonable fruits ले सकते हैं ये जो teeny jars है वो minerals और vitamins से भर पूर है ये heart, health, bone, teeth, skin, overall ये आपके health के लिए बहुत अच्छा है अगर आप जिमिंग भी करते हैं तो आपकी immunity power और energy बनाए रखेगा कुछ इस तरीके से देखिए मैंने ये jars fruits से टालने के बाद मैंने इसमें थोड़ा honey add किया है आप चाहे तो honey avoid भी कर सकते हैं अगर आपको ये recipe पसंद आई है तो आप इसे like and share करना बिल्कुल मत भूलेगा और अगर आप हमारे चैनल पे न्यू है तो हमारे चैनल को अभी subscribe कीजे ताकि आगे आने वाली videos आपसे मिसना हो पाए थैंक्यू गाइस फिर से मिलेंगे